हेलो डियर्स, हम स्टडी कर रहे हैं Strength of Materials. आज का हमारा टॉपिक है मैकेनिकल प्रॉपर्टी स्ट्रेंथ के बारे में जो डिस्कस करना है। ठीक है, स्ट्रेंथ एक मैकेनिकल प्रॉपर्टी है। तो मैकेनिकल प्रॉपर्टी क्या होता है, जिसे हम मैकेनिकल फोर्स या फिर मैकेनिकल एनर्जी के द्वारा डिटरमाइन कर सकते हैं, वही हमारा होता है mechanical property. The properties which can be determined or observed by application of mechanical force or energy, उसे कहते हैं मैकेनिकल प्रॉपर्टी, जिसे हम मैकेनिकल फोर्स या फिर मैकेनिकल एनर्जी के द्वारा डिटरमाइन कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, वही होता है मैकेनिकल प्रॉपर्टी। यहाँ पे मैकेनिकल फोर्स और मैकेनिकल एनर्जी की बात की जा रही है, तो मैकेनिकल फोर्स और मैकेनिकल एनर्जी क्या होता है? A force which requires direct physical contact, यानी कि ऐसे मैकेनिकल, मैकेनिकल फोर्स उसे कहते हैं, ऐसे फोर्स को कहते हैं जिसमें डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट की रिक्वायर्स होती है, डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट की ज़रूरत होती है। तो इस मैकेनिकल प्रॉपर्टी में हम अब देख रहे हैं स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ क्या होता है? स्ट्रेंथ तो हम नॉर्मली किसी सब्सटेंस की क्षमता को कहते हैं, एबिलिटी ऑफ एनी सब्सटेंस, यही होता है स्ट्रेंथ। लेकिन Engineering के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डेफिनेशन काफ़ी नहीं है, ठीक है। तो Engineering के पॉइंट से इसका डेफिनेशन कुछ और होता है कि स्ट्रेंथ उसे कहते हैं कि जिस, जिस पॉइंट तक वो बिना फेलियर हुए स्ट्रेस को झेल सकता है, ठीक है, वही होता है strength. The maximum value of stress which a material can sustain without failure. Stress का वह मैक्सिमम वैल्यू को स्ट्रेंथ कहते हैं जहां तक मटेरियल जो है सस्टेन कर सकता है, कैरी कर सकता है विदाउट फेलियर, फेलियर हुए बिना। फेलियर मीन्स हो गया जैसे फ्रैक्चर, ब्रेकिंग, बेंडिंग, डिफॉर्मेशन, ये सब फेलियर है कि मटेरियल में इस टाइप का फेलियर हुए बिना जो स्ट्रेस के मैक्सिमम वैल्यू को कैरी कर सकता है उसे कहते हैं स्ट्रेंथ।
स्ट्रेस इक्वल्स टू होता है sigma equals to P by A, जहाँ पे पी है लोड और ए है एरिया। तो यह इंडिकेट कर रहा है कि स्ट्रेस जो है वह डिपेंड किसमें कर रहा है, लोड और एरिया पे, और यह किसी मटेरियल पे डिपेंड नहीं करता है स्ट्रेस। तो जब हमारा स्ट्रेस जो है किसमें डिपेंड कर रहा है, लोड और एरिया पे, तो हम यहाँ पे दो मटेरियल लेते हैं। एक मटेरियल हमारा है स्टील और एक हमारा मटेरियल जो है वह है थ्रेड वायर। दो हम यहाँ पे मटेरियल ले रहे हैं। अब इसमें जो स्ट्रेंथ किस प्रकार से है वो देखेंगे। तो इन दोनों मटेरियल का एक हमारा है स्टील, एक है थ्रेड वायर। दोनों मटेरियल का क्रॉस सेक्शन एरिया ए है, दोनों मटेरियल का क्रॉस सेक्शन एरिया ए है और इस मटेरियल पे सेम लोड अप्लाई किया जा रहा है, इस मटेरियल पे सेम लोड अप्लाई किया जा रहा है। Here steel and thread wire both have same, both have same. जब क्रॉस सेक्शन एरिया सेम है और अप्लाइड सेम लोड किया जा रहा है तो इस कारण इन दोनों का जो स्ट्रेस है sigma equals to P by A, यानी कि दोनों का स्ट्रेस सेम है दोनों मटेरियल के लिए। यहाँ पे जो स्ट्रेस लगेगा वह क्या होगा, same. So here steel and thread wire both have same stress, but when applying load the thread wire, जब इन दोनों में हम लोड अप्लाई करेंगे तो ये इस केस में हमारा कौन सा मटेरियल ब्रेक जल्दी ब्रेक होगा, जल्दी फ्रैक्चर होगा, जल्दी फेलियर होगा। तो इस स्थिति में हमारा जो है थ्रेड वायर क्या है, स्टील से जल्दी, स्टील से फास्ट ब्रेक हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि थ्रेड वायर का स्ट्रेंथ स्टील से कम होता है, ठीक है, यानी कि ये, ये जो मटेरियल जो है डिपेंड कर रहा है स्ट्रेंथ पे, ठीक है। But when applying the load the thread wire break faster than the steel, because जो थ्रेड वायर है वो स्टील से फास्ट ब्रेक हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि स्टील का जो है स्ट्रेंथ है वह थ्रेड वायर से अधिक है, because steel has more strength than the thread wire.
तो स्ट्रेंथ का यहाँ पे एक एप्लीकेशन हो गया कि स्ट्रेंथ का एप्लीकेशन क्या हो गया कि स्ट्रेंथ एक मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है for selection of material. Selection of material के लिए स्ट्रेंथ जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। So the strength is most important role for selection of material. When select the material on the basis of, we select the material, यहाँ पे जो स्ट्रेंथ है सिलेक्शन ऑफ मटेरियल के लिए रोल प्ले कर सकता है, इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल है फॉर सिलेक्शन ऑफ मटेरियल के लिए। We select the material on the basis of strength, कि हम स्ट्रेंथ के बेसिस पे मटेरियल का सिलेक्शन कर सकते हैं। अब इसके जो है स्ट्रेंथ के कुछ टाइप है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि स्ट्रेंथ के टाइप किस किस प्रकार से होते हैं। ये हमारा स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम है। हम यहाँ पे एक स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम ड्रॉ करते हैं। ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है। ये हमारा है yield point, upper yield point और एक है lower yield point. Upper yield point यानी कि यहाँ से हमारा यील्डिंग जो है upper yield point yielding start, start होता है। यील्ड पॉइंट क्या होता है, सबसे पहले कि यील्ड पॉइंट उस पॉइंट को कहते हैं जहाँ से मटेरियल जो है प्लास्टिकली डिफॉर्म होता है, जहाँ से मटेरियल इलास्टिक लिमिट, जिस पॉइंट से इलास्टिक लिमिट, हमारा इलास्टिक लिमिट का जो है डिफॉर्मेशन नहीं होता है, लेकिन प्लास्टिकली डिफॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है उस पॉइंट से, तो हमारा कहलाता है वह yield point. The point in which material start deform plastically, तो इसे हम कहते हैं yield point. So plastically deform start होता है, ये होता है अपर यील्ड पॉइंट से। और हमारा जो एक लोअर यील्ड पॉइंट, तो लोअर यील्ड पॉइंट क्या होता है, लोअर यील्ड पॉइंट उस पॉइंट को कहते हैं जहाँ से मटेरियल का यील्डिंग जो है स्टार्ट होता है।
Lower yield point, the value of stress required to initiate yielding, ठीक है, minimum value of stress required to initiate yielding, जहाँ से यील्डिंग स्टार्ट होता है। तो हम यहाँ देख रहे हैं टाइप्स ऑफ स्ट्रेंथ, तो हमारा हो गया यील्ड स्ट्रेंथ। फर्स्ट जो है वह है यील्ड स्ट्रेंथ। तो यील्ड स्ट्रेंथ क्या है? The value of yield stress in which material start yielding, वही होता है यील्ड स्ट्रेस। यील्ड स्ट्रेंथ उसे कहते हैं हम कि the value of yield stress in which start yielding, जहाँ से यील्डिंग स्टार्ट होता है वह होता है यील्ड स्ट्रेंथ। नेक्स्ट है टाइप है टेंसाइल स्ट्रेंथ। टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या है? Maximum value of tensile stress which a material can carry. Maximum value of tensile strength which a material can carry. Tensile strength के उस मैक्सिमम वैल्यू को कहते हैं, टेंसाइल स्ट्रेस के उस मैक्सिमम वैल्यू को कहते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ जो मटेरियल कैरी कर सकता है विदाउट फेलियर। फिर है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ क्या होता है? The maximum value of compressive stress which a material can carry without failure. Same tensile strength की तरह है, सिमिलर है जो इस, लेकिन इसमें क्या है, कंप्रेसिव स्ट्रेस जो मटेरियल कैरी कर रहा है in case of compressive strength में। तो maximum value of compressive stress which a material can carry without failure, ये हमारा कहता, कहलाता है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। नेक्स्ट है शेयर स्ट्रेंथ। शेयर स्ट्रेंथ क्या कहते हैं, फिर इसमें शेयर हो जाएगा maximum value of a shear stress which a material can carry without failure. The maximum value of shear stress which a material can carry without failure, तो ये कहलाता है, इसे हम कहते हैं shear strength. The maximum value of shear stress which a material can carry without failure, तो ये कहलाता है शेयर स्ट्रेंथ। तो ये था हमारा आज का डिस्कशन स्ट्रेंथ जो मैकेनिकल प्रॉपर्टी का अंतर्गत किया जाता है इसका स्टडी। सो, आज के टॉपिक में इतना ही। Thank for watching.